आज हम लोग बिल्कुल गांव के तरीके से हांडी में बनाने वाले हैं सब्जी। आज मैंने बनाया है पालक, मेथी, गाजर और आलू को मिक्स करके। देखिए मैं इसे हांडी में से निकाल के दिखाती हूँ। बहुत ही लाजवाब सब्जी है ये। जितनी अच्छी देखने में लग रही है उससे कहीं ज़्यादा स्वादिष्ट ये बनी हुई है। मिट्टी के बर्तन में बनाने से बहुत ही सब्जियों का स्वाद बढ़ जाता है और आप देख सकते हैं कितनी लजीज ये सब्जी लग रही है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं।
फ्रेंड नमस्कार, आप लोगों का स्वागत है एक बार फिर से मेरे चैनल गुलाबी रसोई में। फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाने वाले हैं मेथी और पालक, साथ ही इसमें मिक्स करेंगे गाजर। बिल्कुल अलग और नए तरीके से मेथी और पालक को हम बनाएंगे। तो चलिए फ्रेंड, बनाना शुरू कर।
तो सबसे पहले हम पालक ले लेंगे। पालक के हम इस तरीके से पत्तों को तोड़ लेंगे। हमें सिर्फ पत्ते चाहिए, डंठल का इस्तेमाल हम नहीं करने वाले हैं। तो इसी प्रकार से हमने सारे पत्तों को तोड़ लिया है और तोड़ने के बाद हम इसको पानी से धो लेंगे कम से कम एक से दो बार और टोकरी में रख देंगे जिससे इससे एक्स्ट्रा पानी जो है निकल जाए। इसी तरह से मैंने मेथी को भी तोड़ लिया, पत्ते तोड़ लिए हैं और इसकी डंठल का इस्तेमाल मैंने नहीं किया है और इसको भी मैंने पानी से धोकर दो से चार मिनट रख दिया तो इसका सारा एक्स्ट्रा पानी जो है वो निकल गया। अब बारी आती है सब्जियों को कट करने की। तो चलिए अब हम पालक, मेथी और साथ ही इसमें मैंने ऐड किया है गाजर, इन सब सब्जियों को हम कट कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमने पालक को कट कर लिया है। फटाफट से पालक कट के तैयार हो जाती है क्योंकि हमने इसको धोकर छान कर अच्छे से रख लिया है। और इसी के साथ देखिए सारी पालक को मैंने कट कर लिया। अब हम पालक को एक साइड रख लेते हैं। अब हम मेथी को भी इसी तरीके से रफली कट लेते हैं। कोई बहुत ज़्यादा इसको बारीक काटने की ज़रूरत हमको नहीं है। हम इसको रफली कट कर लेंगे। पत्ते बहुत नरम हैं जो आसानी से गल जाएंगे, तो बहुत ज़्यादा इसको बारीक करने की ज़रूरत हमको नहीं है। ये देखिए इस तरीके से मैंने रफली ही कट कर लिया है और हमने सारी मेथी को इसी प्रकार से कट करके रख लिया है। साथ ही फ्रेंड्स मैंने कट कर लिया है एक गाजर। ये काफ़ी बड़ी गाजर थी तो मैंने एक गाजर का इस्तेमाल किया है। अगर आपको सब्जी ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना है तो आप इसकी मात्रा ज़्यादा भी कर सकती हैं। अब गाजर आपको किस शेप में कट करना है, कई लोग इसको गोल शेप में कट करते हैं, लेकिन मैंने इस तरह से इसको लंबे शेप में कट किया है जो देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। रेस्टोरेंट और ढाबा वगैरह में इसी प्रकार से गाजर को काटा जाता है। साथ ही में मैंने ले ली है दो आलू और इसको अच्छे से छील कर धो लिया है और इसको भी अब हम कट कर लेंगे। आलू को बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना है, मीडियम रखना है, ना ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा पतला। तो आप देख सकते हैं आलू भी हमारी कट के तैयार है। और अब तड़के का सामान भी हम रेडी कर लेते हैं फटाफट से। मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज कट कर लिया है और आधा इंच छोटा टुकड़ा अदरक का था वो भी कट कर लिया है। सात से आठ लहसुन को मैंने गोल शेप में नहीं, इस तरीके से लंबे शेप में कट किया है और साथ ही में ले लिया है मैंने दो साबुत लाल मिर्च। मैं हरी मिर्च का यहाँ पर इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ और इधर मैंने गैस पर रख दी है अपनी हांडी। हांडी को हम थोड़ा सा गर्म हो जाने देंगे और इसमें डाल देंगे कुकिंग ऑयल। जब हांडी हमारी गर्म हो जाए तभी आप इसमें कुकिंग ऑयल डाल दीजिए। तेल को अच्छे से हम गर्म हो जाने देंगे। देखिए तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका। अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच डाल देंगे साबुत जीरा और इसी के साथ जीरा हमारा लाल हो चुका है। हमने डाल दिए हैं कटे हुए लहसुन, दो साबुत लाल मिर्च, कटे हुए प्याज और साथ ही में हम अब इसमें डाल देंगे अदरक। अदरक लहसुन का आप इस्तेमाल और ज़्यादा कर सकती हैं, बहुत ही अच्छी खुशबू आती है और बहुत ही अच्छा टेस्ट होता है। सर्दियों में हमें अदरक और लहसुन का इस्तेमाल ज़्यादा करना चाहिए। ये चीज़ें गर्म होती है फ्रेंड, हमें सर्दी से भी बचाती हैं। तो हमें अपनी हर एक सब्जी दाल में अदरक लहसुन का इस्तेमाल सर्दियों में ज़रूर करना चाहिए। अब हम इसको अच्छे से गर्म होने देंगे। मिट्टी के बर्तन में बनाते वक्त आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा कुकिंग में। और साथ में फ्रेंड, अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी अच्छी लगती है तो आप अपनी फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बातों ही बातों में देखिए फ्रेंड, हमारी प्याज जो है बिल्कुल अच्छे से लाल हो चुकी है। अब हम इसमें सबसे पहले डाल देंगे गाजर और आलू। इन सब चीज़ों को हम नीचे डालेंगे। फिर उसके बाद इसके ऊपर से अब हम डाल देंगे कटे हुए पालक। पालक और मेथी बहुत ही जल्दी गल जाएँगे और इसको आप दबा दीजिए, बहुत ही जल्दी ये गल के थोड़ी सी मात्रा में हो जाएँगे। आलू और गाजर को आप नीचे रखिएगा जिससे वो जल्दी गल जाए। ये देखिए इस तरीके से आप इसको दबा दीजिए। मेथी और पालक को अच्छे से हम इसमें हांडी में डाल देंगे। बहुत ही टेस्टी सब्जी बनेगी, यकीन मानिए फ्रेंड, एक बार आप ये तरीका ज़रूर आजमाइए। आप बाकी सारे बर्तनों को छोड़कर ना ये हांडी में सब्जी बनाना शुरू कर देंगे। बहुत ही अच्छी इसकी खुशबू आती है। और देखिए हमने मेथी और पालक दोनों को डाल दिया है। अब हम इसको कवर कर देंगे। आप एक से दो मिनट के बाद देखिएगा ये हमारे जो है मेथी और पालक गलना स्टार्ट हो जाएँगे। देखिए मैंने सिर्फ एक मिनट के बाद ही देखा तो ये पहले बहुत ऊपर तक था, अब ये बिल्कुल नीचे जा चुका है। अब हम इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे क्योंकि सबसे नीचे हमारा गाजर और आलू है, उसको हम मिक्स कर देते हैं।
प्लीज़ यार थोड़ी देर में दे दूँगी।
मिक्स करने के बाद फ्रेंड्स अभी हम इसमें मसाले नहीं ऐड करेंगे। इसको एक बार हम और कवर लगा के ढक देंगे एक मिनट तक। आप एक मिनट के बाद देखिएगा फ्रेंड, ये और भी ज़्यादा गलकर कम मात्रा में हो जाएंगे। और आपको एक बात मैं और बता दूं, जब ये मिट्टी के बर्तन गर्म हो जाते हैं ना तो खाना इसमें फटाफट से बन के तैयार हो जाता है। बस एक बार इसको गर्म होने में टाइम लगता है। और आप इसको ऐसे भी टच करेंगे ना बिल्कुल भी नहीं चलेंगी, ना तो आपको कपड़े लेने की ज़रूरत है ना किसी चीज़ की और ज़रूरत है। अब हमने इसको कवर कर दिया और एक मिनट के बाद देखिए, ये देखिए सब्जी हमारी बिल्कुल गल के कम हो गई है। और अब हम इसको मिक्स कर लेते हैं। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, ये देखिए। अब हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। नमक मैंने एक छोटा चम्मच डाला है, नमक आप अपने स्वाद के अनुसार रख सकती हैं। चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, चौथाई छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और चौथाई छोटा चम्मच धनिया पाउडर, चौथाई छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। सब्जी की मात्रा जितनी है उसी हिसाब से आप मसालों को ऐड कर सकती हैं। तो अब हम मसाले डालने के बाद इसको मिक्स कर देंगे। मेरे बच्चों को ज़्यादा तीखा नहीं पसंद है तो इसलिए मैंने इसमें बहुत ज़्यादा मिर्च का इस्तेमाल नहीं किया है। ना तो मैंने इसमें हरी मिर्च डाली है और ना ही बहुत ज़्यादा लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल किया है। ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनेगी, आप देख सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड, गाजर हमारी गल चुकी है और साथ में ये देखिए आलू भी हमारे बहुत अच्छे तरीके से गल चुके हैं। बस अब हमें कुछ नहीं करना है, इसको कवर कर देना है और 10 मिनट तक आप ऐसे ही इसको रहने दीजिए। सब्ज़ी हमारी बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बनके तैयार हो जाएगी। 10 मिनट के बाद देखिए फ्रेंड, मैंने कवर हटाया ना तो आप देख सकते हैं सब्ज़ी का जो तेल था वो ऊपर आ चुका है और सब्ज़ी हमारी परफेक्ट तरीके से पक चुकी है और उसकी खुशबू तो लाजवाब है। इस सब्ज़ी के आगे रेस्टोरेंट, ढाबा सारी सब्जियां फेल हैं। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए कितनी लजीज सब्ज़ी ये बनके तैयार हुई है। अब हम इस सब्ज़ी को एक प्लेट में निकाल लेते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ ये कितनी स्वादिष्ट सब्ज़ी बनी है। देखने में तो बहुत ही ज़्यादा आपको ये अच्छी लग रही है और साथ ही खाने में उससे भी ज़्यादा ये टेस्टी है। तो आप इसका कलर देखिए कितने अच्छे तरीके से पक चुकी है। साथ ही में फ्रेंड, मिट्टी का बर्तन एक बार गर्म होने में ज़रूर टाइम लेता है, लेकिन उसके बाद आप इसको इस तरीके से बनाइए और ना तो आपकी सब्ज़ी जलेगी और परफेक्ट तरीके से सब्ज़ी बनके तैयार हो जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends.